दोस्तों, brown sepoys of west, India pharma industry under attack के तीसरे और आखिरी सीरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आप लोगों ने पहली दो वीडियो नहीं देखी है तो आप इसको जरूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैंने लिंक ऐड कर दिया है, पिंड कमेंट में भी लिंक ऐड कर दिया है, तो उसको आप जरूर देख सकते हैं। इसके सिवा आई बटन ऊपर में आपको लिंक भी आ रहा होगा, तो आप पहला वीडियो का लिंक है, अगर आपने पहला दो नहीं देखा है तो पहला जरूर देख लीजिएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आखिरकार ठाकुर ने किस प्रकार से अपने आगे दो ठाकुर रखे हैं, पीछे दो ठाकुर रखे हैं, मीडिया भी उसकी, साइंटिस्ट भी उसके, और एक उसने मकड़ जाल फैला लिया है। दोस्तों, लॉबीस्ट कैसे बना और लॉबीस्ट से कैसे अब ये टुकड़े टुकड़े गैंग का सपोर्टर बन रहा है, वो भी आइए आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। इससे पहले आगे बढ़े, यहाँ पे disinfo lab, जिनकी दी Propaganda Pill नाम की Investigative Journalism की ये पीस है जिसके बेसिस पे ये वीडियो बनाया गया है, उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा। और उन्होंने हमें ये वीडियो बनाने दिया, शेयर करने दिया और यूट्यूब के माध्यम से आप सभी तक पहुंचाने दिया, इसके लिए बहुत बहुत उनको धन्यवाद, साधुवाद। लेकिन दोस्तों, काम अधूरा है, काम पूरा तब होगा जब आप ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पे मिस इन्फॉर्मेशन को लड़ने के लिए हमें फैक्ट और इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। तो दोस्तों, अब तक हमने बहुत सारी चीजें देखी कि मिनिस्टर dinesh thakur हैं कौन, किस प्रकार से ठाकुर ने पैसे बनाए और फिर किस प्रकार से भारत में एक प्रकार से मीडिया का जंग इसने छेड़ा है। तो आइए देखते हैं आखिरकार thakur family foundation जो ये सब कुछ करवा रहा है वो कैसे आया, क्यों आया। देखिए दोस्तों, अगर आपको भारत में या किसी भी देश में कोई नैरेटिव चलाना है तो आप ऐसे ही बोलेंगे तो नहीं चलता, उसके पीछे पैसा लगता है, वेल ऑयल्ड मशीनरी चाहिए। thakur family foundation वही वेल ऑयल्ड मशीनरी का काम करती है। दोस्तों, बड़ा सिंपल तरीका है, नैरेटिव चलाना है तो मीडिया जिसकी पकड़ है नैरेटिव पर उसको टारगेट किया जाता है और उसके बाद अगर आप देखें तो उनको पैसा दिया जाता है। यहां पर मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, अगर आप देखें तो disinfo lab ने बहुत सारे प्रूफ दिए हैं किसको कितना पैसा मिला है, एक एक डेटा आपको पता चलेगा। तो दोस्तों, thakur family foundation में dinesh thakur के सिवा दो अन्य और डायरेक्टर हैं, स्वामीनाथन और दिनेश कस्तूरिल। दोनों के दोनों वही दो लोग हैं जो आपको याद होगा पिछले कहानी में सुनाया था, जब ठाकुर बीएमएस से रनबैक्सी आए थे तो साथ में दो मित्र लाए थे, वही दो मित्र आज thakur family foundation के डायरेक्टर के बोर्ड में भी बैठते हैं। और दोस्ती हो तो ऐसी। आप देख सकते हैं आज ये मल्टीपल इंडिविजुअल इंडिविजुअल्स को, संस्थाओं को फंड कर रहे हैं, जिसमें मीडिया है, जिसमें सिविल ग्रुप्स हैं, जिसमें लीगल इंस्टीट्यूशंस हैं। ठाकुर का ग्रांट अगर आप देखें तो उसने मल्टीपल न्यूज पोर्टल को पैसा दिया है पिछले तीन साल में, कहा जाता है सोलह करोड़, कहा जाता क्या फैक्ट है, सोलह करोड़ रुपए करीबन उसने दिए हैं। thakur family foundation का जो ग्रांट गया है, इससे आप ये नहीं कह सकते कि हाँ मीडिया उसके साथ मिली हुई है। ग्रांट तो चलो मान लेते हैं उसने दिया, कुछ मीडिया पोर्टल्स ऐसे भी हैं जिन्होंने यूजफुल रिपोर्टिंग की, कोविड नाइनटीन में र्यूमर्स जो उड़ रहे थे उसको कम किया, लेकिन यहां पर कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो कुछ टेंटेड रिपोर्टिंग्स भी थे। यहां पे आपको मैं डेटा दे देता हूं।
जो अवार्ड ग्रांट किया गया है thakur family foundation के द्वारा जर्नलिस्ट्स को, ये जर्नलिस्ट हैं, इनका ये नाम है, आप देख सकते हैं, जरा जूम करके आपको मैं दिखा देता हूं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों अवार्ड्स डॉलर में दिया गया है। सुमैया शेख 59,000 डॉलर्स, नितिन सेठी 35,419 डॉलर्स, वैसे ही प्रियंका पुल्ला को कितना मिला है, स्क्रॉल को कितना मिला है। अब बड़ा सा लिस्ट है, चाहे तो देख सकते हैं। इसको मैं जूम आउट कर देता हूं, आप चाहें तो अपने पसंदीदा जर्नलिस्ट को देख सकते हैं, क्या वो इस लिस्ट में है या नहीं है, आप खुद देख के हमें बता सकते हैं। तो जरा ये लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट आप चाहें तो ले सकते हैं। यहाँ पे कौन-कौन से वो राइटर्स हैं और जो पैसा जिनको thakur family foundation से मिला है। अगेन वापस याद दिला देता हूं, सिर्फ पैसा मिलने का मतलब कुछ नेगेटिव नहीं है, कहानी आगे है। यहाँ पे दोस्तों कई आर्टिकल्स हैं जो इसने लिखवाए हैं। thakur family foundation कमीशन करवाता है, पैसा देता है और ये आर्टिकल्स एज इट इज लिखवाए जाते हैं। अब न्यूज लॉन्ड्री को 72 आर्टिकल्स मिले, स्क्रॉल को 45 आर्टिकल्स मिले। किन लोगों ने ये आर्टिकल्स लिखे यहाँ पे आपको ये भी बता देता हूं। स्क्रॉल को 45 मिला, यहाँ पे आर्टिकल 14 नाम की पत्रिका है, प्लेटफॉर्म है, उसको 30 आर्टिकल मिला है। दी वायर में 29 गया है, कारवां में 28 गया है, ऑल्ट न्यूज में 24, परी नेटवर्क में 10, न्यूज क्लिक में 9, न्यूज मिनट में 9, न्यू इंडियन एक्सप्रेस में 3, दी क्विंट में 3, वैसे ही फर्स्ट पोस्ट में 2 गया है, श्रद्धा घटगे जी ने लिखा है। वैसे ही इंडिया स्पेंड में 2 लिखा है, लाइव मिंट में 2 गया है, प्रियंका पुल्ला के द्वारा लिखा गया है, काउंटर करेंट्स 1 है, हिंदू बिजनेस लाइन 1 है, दी प्रिंट 1 है। अब दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल आना नेगेटिव नहीं है, वापस याद दिला रहा हूं क्या नेगेटिव है बताऊंगा। देखिए दोस्तों, कोविड नाइनटीन के दौरान एक एक्सपर्ट्स की राय से चीजों को पुश किया गया और उसमें कई चीजें नेगेटिविटी से भरी हुई थी जो आपको बताऊंगा, जिसमें thakur के आगे दो thakur थे, thakur के पीछे दो thakur थे। किसकी बात हो रही है अभी आप समझ जाएंगे। दोस्तों होता क्या था, ठा-, thakur के द्वारा जो फंडेड मीडिया आर्टिकल्स हैं वो कई बार इस प्रकार के आर्टिकल्स लिखे हैं जिसमें इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स को कोट किया गया। अब इसमें अगर आप देखें तो वो जो एक्सपर्ट्स थे उनको भी thakur पैसा दे रहा था, वो भी फंडेड या फिर एफिलिएटेड विद thakur थे। ऑलमोस्ट कोई भी आर्टिकल, ऑलमोस्ट इनमें से सारे आर्टिकल आप अगर देखें तो Disclaimer तक नहीं दिए कि क्या कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि जो लिखने वाला भी thakur के द्वारा फंडेड है, जो एक्सपर्ट है वो भी thakur के द्वारा फंडेड है, किसी ने नहीं बताया।
ये कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, क्या ये बताना नहीं चाहिए था? यहां पे देखिए दी वायर नाम की जो प्लेटफॉर्म है, पत्रिका है, उसमें देखिए क्या क्या छपता था। कोविड नाइनटीन में क्या हो रहा है, है ना, एक्सप्रेस क्लिनिकल ट्रायल हो जाएगा कोविड वैक्सीन का तो क्या हो जाएगा, मतलब भारत में हम सब कुछ क्या क्या खो देंगे, इस प्रकार की बात है। एक्सपर्ट्स लिखते हैं सेंटर एंड स्टेट्स को क्या बातें हो रही, तो इस प्रकार के India Covid death reporting is broken, है ना, जो डेटा का नंबर है गलत है। पैंडेमिक वापस एक्सपोज कर चुका है मोदी के अंदर के पॉलिटिक्स ऑफ नैरेटिव कंट्रोल को। दोस्तों यहां पे वायर काफी ज्यादा न्यूज में रहा है। वायर इस प्रकार के कई आर्टिकल्स रन किया है। वायर की खासियत क्या है ना दोस्तों, वहां पे इसको जो चलाने वाले हैं वो भी अगर आप देखें तो वैसे ही मतलब कट्टर देशभक्त यूएस नागरिक हैं, है ना, कट्टर भारत के देशभक्त लेकिन यूएस नागरिक हैं, वो वायर चलाते हैं। अब इसमें अगर हम दी वायर की बात करें तो इसको thakur family foundation से ग्रांट भी मिला है। सिर्फ दी वायर को नहीं, उसके चार जर्नलिस्ट ऐसे हैं जिनको लगभग पचहत्तर हजार डॉलर इन टोटल मिला है जब वो कोविड नाइनटीन की कवरेज कर रहे थे। ठाकुर फंडेड जर्नलिस्ट की अगर हम बात करें तो ये कोविड नाइनटीन पे नेगेटिव स्टोरीज लिखते थे और उसी दौरान जब ये एक्सपर्ट्स को कोट करते थे तो वो एक्सपर्ट्स भी thakur family foundation या ठाकुर से जुड़े हुए थे। यहां पे देखिए क्या मकड़ जाल फैला है। thakur family foundation अगर आप देखें तो इतने सारे जर्नलिस्ट को इसने फंड करके पैसे देके आर्टिकल लिखवाए। प्रियंका पुल्ला, सिर्फ दी वायर की बात हो रही है अभी, प्रियंका पुल्ला, श्रेया दासगुप्ता, बंजोत कौर और यहां पे अदिति प्रधान जी हैं। यहां पे देखिए इसी thakur family foundation ने अगर आप देखें तो उसके कुछ एक्सपर्ट्स भी थे, एक्सपर्ट्स भी थे जिनको ये लोग कोट किया करते थे। एक्सपर्ट्स कौन था? अनंत भान था, जो कि फॉर्मर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था इसी thakur family foundation का। शाहिद जमील, ये भी अगर आप देखें तो board member TFF, Thakur family foundation funded NGO. Thakur family foundation एक एनजीओ को चलाता है, फंड करता है, उसका ये बोर्ड मेंबर था शाहिद जमील। उर्मिला थाटे, ये thakur family foundation के द्वारा जो प्रोग्राम्स फंड किए जाते हैं उसमें आके ये स्पीकर कर बन होती थी उर्मिला थाटे। इंद्रनील मुखोपाध्याय, इसको डायरेक्ट फंडिंग मिली थी thakur family foundation से। गगनदीप कांग, जो कि टीएफएफ के द्वारा फंड किया गया है दृष्टि प्रोजेक्ट, उसकी ये मेंबर थी। तो ये एक्सपर्ट्स थे और इन्हीं के द्वारा thakur family foundation के द्वारा फंडेड आर्टिकल्स में इन्हीं को कोट किया जाता था। प्रियंका पुल्ला देखिए, ये अगर आप देखें तो अनंत भान को कोट किया इन्होंने, वैसे ही शाहिद जमील को कोट किया इन्होंने, ये वायर में भी लिखी। और इतना ही नहीं, टीएफएफ के द्वारा फंडेड आर्टिकल अगर आप देखें तो इन्होंने उन्नीस, एक दो नहीं उन्नीस आर्टिकल लिखे हैं। प्रियंका पुल्ला, नाम याद रखिएगा। श्रेया दासगुप्ता, ये अगर आप देखें तो thakur family foundation के द्वारा फंडेड आर्टिकल लिखा जिसमें अनंत भान को कोट किया गया। वैसे ही बंजोत कौर की बात करें तो इसको तो भारत बायोटेक ने डिफेमेशन केस इसके खिलाफ फाइल कर रखी है इनके खिलाफ। इनको बंजोत कौर की बात करें तो इन्होंने इंद्रनील मुखोपाध्याय को कोट किया है। वैसे ही अदिति प्रधान अगर आप देखें तो इन्होंने इनमें से किसी को कोट नहीं किया। इनके आर्टिकल्स ढूंढना चाहा मैंने तो वायर ने मुझे ये दिया, उप्स नहीं मिल रहा। कुछ आर्टिकल्स हैं सर्च में, इंडेक्स में सर्च मिलेगा, क्लिक करोगे तो उप्स आ जाएगा। कुछ आर्टिकल मिल रहे हैं, काफी आर्टिकल्स में उप्स मिल रहा है। प्रियंका पुल्ला, जो मैंने कहा था नाम याद रखिएगा, 19 आर्टिकल लिखा है, सारे के सारे काफी पैसे लेके। तो वो 19 आर्टिकल की अगर हम बात करें तो अब वायर छोड़ के ये ब्लूमबर्ग जा चुकी हैं। ब्लूमबर्ग याद है इराक वाली कहानी जब बताई थी, इराक में यूएस गया था कुछ ढूँढने, ब्लूमबर्ग गया था जब पहली बार, जहां से सारा कनेक्शन हमने टटोलना स्टार्ट किया था, वही ब्लूमबर्ग में प्रियंका पुल्ला काम कर रही हैं। वहां भी क्या लिख रही हैं देख लीजिए, how sick kids got contaminated cancer drug, है ना, और इस प्रकार की no testing, no inspection, contaminated eye drops, blinded and killed Americans, ये सारी आर्टिकल्स वहां भी वो लिख रही हैं। अब देखिए disinfo lab, अगर मैं शॉर्ट में disinfo lab ने जो बताया है शॉर्ट में आपको अगर मैं बताऊं तो thakur family foundation कुछ इस प्रकार से काम करता है। यहां पे देखें तो एक्सपर्ट्स हैं जो कि thakur family foundation फंड कर रहा है। यहां पे अगर आप देखें तो जर्नलिस्ट हैं जो वापस thakur family foundation फंड कर रहा है आर्टिकल लिखवाने के लिए। दी वायर को dinesh thakur ने फंड किया है। वैसे ही अगर आप देखें thakur family foundation सरिम नवेद जो कि दी वायर का लॉयर है उसको फंड करता है। अब दोस्तों यहां पे ये सब जो जर्नलिस्ट हैं thakur family foundation पैसा देता है, ये लिखते हैं, किसको कोट करते हैं, यही टीएफएफ के एक्सपर्ट्स को कोट करते हैं। यानी कि ये क्लियर कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है जो बताया नहीं जा रहा। इतना ही नहीं दोस्तों, thakur family foundation अगर आप देखें तो आरफा खानुम से 9 वीडियो सीरीज होस्ट करवाया गया है, जिसको अगर आप देखें तो ठाकुर ने फंड किया था। यहां देखिए dinesh thakur, आरफा खानुम बैठी हैं, किस पर चर्चा हो रही है, जो कोवैक्सिन है, जो भारत की वैक्सीन थी, उसको लेके जो ओपेसिटी है, है ना, जो अप्रूवल प्रोसेस है, इससे लोगों के दिमाग में सस्पिशन हो रहा है, वही बातें ये लेके आ रही थी। और बातें सुनिए, साइंस को साइंस रहने दीजिए ना, पॉलिटिक्स को बाहर रखिए। तो मतलब ये सारी बातें आपको यहां मिल रही थी। दोस्तों यहां पे dinesh thakur अगर आप देखें तो कंटिन्यूअसली बराज था एक वॉर का, कोवैक्सिन है ना, outliers get normalized if they are questioned in a timely manner, listen carefully, है ना, कैसे कोवैक्सिन को अप्रूवल मिल गया। वैसे ही अगर आप देखें तो approval of Covishield, Covaxin, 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 Covaxin करके भर के रखा है कि कैसे कोवैक्सिन के खिलाफ इस प्रकार से चीजें चल रही हैं, कैसे इसको अप्रूवल मिल गया। वायर भी यही कर रहा है। ये देखो, Covaxin in controversy again, allegedly cutting corners in clinical trial. Complete तीन साल चार साल में क्लिनिकल ट्रायल नहीं किया, जल्दी जल्दी जो कर दिया। वैसे ही two lies the union government told Supreme Court on COVID nineteen vaccine. Poor demand है इसलिए 50 million dose of Covid Covaxin expire करने वाला है। डब्ल्यू एच ओ का कहना है काफी ज्यादा इनएक्यूरेसी है जिस वजह से कोवैक्सिन को क्लियरेंस नहीं मिल रहा। तो ये सारी बातें दी वायर की आपको देखने मिल रही हैं। वैसे ही दी वायर की रोहिणी सिंह है जो कह रही थी क्यों कोवैक्सिन, फाइजर के पास जाओ ना, क्या प्रॉब्लम है फाइजर मॉडर्ना वैक्सीन को अप्रूवल देने में, इंडियन गवर्नमेंट ने क्यों फाइजर वैक्सीन को अप्रूवल नहीं दिया, क्यों भारत सरकार ने फाइजर को अप्रूव नहीं किया। डॉक्टर हर्षवर्धन जल्दी बताओ। <laughs> डॉक्टर हर्षवर्धन अगर चापलूसी से मन भर गया हो, लो लेवल ट्रोलिंग से मन भर गया हो, है ना, if you are done trolling Rahul Gandhi, citizens को बताओ फाइजर वैक्सीन को अप्रूवल क्यों नहीं मिल रहा। मैं तो फाइजर प्रेफर करूंगी, why is the Indian government giving approval to it? <laughs> ये सारी बातें हो रही थी दोस्तों। यहां पे अगर आप देखें तो वो फाइजर वैक्सीन की सच्चाई तो अब सबको दिखी है दोस्तों। यहां पे आप देख लीजिए, एक समराइज कर दिया है कोविड नाइनटीन कितने आर्टिकल्स लिखे गए हैं, दी वायर ने किस एक्सपर्ट को कोट किया, वो एक्सपर्ट कैसे thakur family foundation से जुड़ा हुआ है। यहां पर एक पूरा टेबल है जिसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे गगनदीप कांग, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी लिख दिया है। वैसे ही जिनके बारे में यहाँ कुछ नहीं दिख रहा, इसलिए कुछ नहीं दिख रहा क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी सबकी कहानी लिख दी है कि ये कैसे टीएफएफ से जुड़े हुए हैं। तो आप चाहें तो डिटेल में इनके बारे में देख सकते हैं। एक्सपर्ट्स जिनके लिंकेजेस थे ठाकुर से, फाइजर से, यूएस से, जो कि भारत के वैक्सीन के बारे में, कोवैक्सिन के बारे में अलग-अलग ज्ञान हमको दे रहे थे। यहां पे और एक है, आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं, नहीं तो बेस्ट क्या है, आप जाइए इनके साइट पे और आपको क्लियर क्लियर मिल जाएगा। disinfo lab की साइट में जाइए, आपको पूरा रिपोर्ट मिलेगा डेढ़ सौ दो सौ पन्ने की। आगे देखते हैं तो वायर दोस्तों रिपोर्टिंग इतना ही एब्सर्ड था कि इस पे 100 करोड़ का डिफेमेशन केस भारत बायोटेक ने लगाया है। मजबूरन 14 आर्टिकल इसको हटाने पड़े। ये सभी के सभी इंडियन वैक्सीन को कवर कर रहे थे जो कि ठाकुर फंडेड, पुल्ला रिटर्न आर्टिकल्स भी इसमें इंक्लूडेड हैं। ये सारे आर्टिकल इसको हटाना, इनको हटाना पड़ा दी वायर को। How indigenous is Bharat Biotech's new COVID 19 vaccine, all you need to know about Bharat Biotech COVID vaccine, Covaxin, Covaxin क्या एंटीबॉडी लेवल सेम है, क्या एफिकेसी है, ये सारी कहानी। यूएसएफडीए ने इमरजेंसी यूज अप्रूवल कोवैक्सिन को नहीं दिया। वैसे ही ICMR other Covaxin phase one trial result out of context, ये सारी बातें जो लिखी थी सब हटाना पड़ा। दोस्तों यहां पे इंडियन वैक्सीन के खिलाफ एक जंग चल रहा था। सरप्राइजिंगली ये लोग विदेशी वैक्सीन को कैसे सपोर्ट कर रहे थे आपको मैंने दिखाया। क्या बुराई है, फाइजर ले लो ना, है ना। वो सेम क्रिटिकल व्यू उस विदेशी वैक्सीन के लिए नहीं कह रहे थे कि ये भी तो जल्दी जल्दी में पास हुआ है, ये इस पे क्यों भरोसा करें, एटलीस्ट भारत का कम से कम अपने यहां तो बना है, ज्यादा भरोसा हमको भारतीय प्रोडक्ट पे होगा, क्यों विदेशी पे करें जब वो जल्दी में हुआ है। वो कोई क्वेश्चन नहीं कर रहा था, लेकिन इंडियन वैक्सीन को कह रहे थे ये, ये तो हेस्टी है, विदेशी अच्छा वैक्सीन है। दोस्तों यहां पे देख लीजिए विदेशी वैक्सीन कितने दिनों में पास हुआ था। फाइजर का अगर हम वैक्सीन की बात करें तो इसको यूएस ने 21 दिन में phase 2 3 trials meet all preliminary efficacy end point 15 नवंबर 2020, और ये देखिए 11 दिसंबर 2020, केवल 21 दिन में आप देख लीजिए किस प्रकार से ये तुरंत का तुरंत पास हो जाता है। तुरंत का तुरंत 21 दिन में अप्रूवल मिला। यूरोपियन यूनियन से भी 21 दिन में अप्रूवल मिल गया। वैसे ही देखिए मॉडर्ना वैक्सीन 18 दिन में अप्रूवल मिलता है इसको यूएस में, यूरोप में 37 डेज में। अगर हम भारत के कोवैक्सीन की बात करें तो फेज 3 ट्रायल्स का अप्रूवल टाइम जो आप देखोगे दोस्तों 27 दिन का था। हमसे कम दिन के अप्रूवल वाले वैक्सीन उनके लिए अच्छे थे। मत भूलिएगा ये जो फाइजर का वैक्सीन था ये एमआरएनए टेक्नोलॉजी पर था। आज तक कोई वैक्सीन मास स्केल में इस प्रकार से आउट नहीं हुई थी, अब तक फुल्ली स्टेबलाइज्ड टेक्नोलॉजी भी नहीं थी। वहीं अगर आप कोवैक्सिन की बात करें तो ये इनएक्टिवेटेड वायरस वैक्सीन था। ये ट्रेडिशनल तरीका था वैक्सीन बनाने का, जैसे आपको, मुझे, हम सबको मोस्ट ऑफ द वैक्सीन आज तक लगे हैं, पोलियो से लेके अलग-अलग, वो सभी इनएक्टिवेटेड वायरस टेक्नोलॉजी पे बने थे। तो वो वैक्सीन को उनसे डर था, लेकिन ये एमआरएनए वाला वैक्सीन बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यही लगवाएंगे। ऐसी बात क्यों हो रही थी दोस्तों? यहां पे जब इंडिया वैक्सीन बना लेता है तब भी यहां पे जो कहा ना ब्राउन सिपाही, ये कभी पीछा नहीं छोड़ते। यहां पे एक इंडियन ओरिजिन एंथ्रोपोलॉजिस्ट है हार्वर्ड में, हार्वर्ड तो गढ़ बन गया है, इसमें अपर्णा गोपालन है। इन्होंने क्या लिखा है, Indian vaccine makers pandemic profiteers हैं, ह्यूमैनिटेरियंस नहीं है। इस प्रकार का आर्टिकल ये लिख रही हैं। दोस्तों Aparna Gopalan anthropology department Harvard, social sciences और विदेश, उसमें भी हार्वर्ड, मतलब समझ जाओ क्या ही उनका, आप समझ सकते हैं किस प्रकार उनका टिल्ट रहा होगा। वहां पे फेमस है ह्यूमन जो भी है, सोशल साइंसेस डिपार्टमेंट और हार्वर्ड, मतलब बेल रिंग हो जाना चाहिए। कहने वालों को मैंने सब कह दिया। दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे आपको बता देता हूं फैक्ट क्या है। जो यूएस वैक्सीन्स थे वो चार से पांच गुना ज्यादा प्रॉफिट बना रहे थे पर शीशी, मच कॉस्टलियर थे एंड कंज्यूमर्स के, लेकिन प्रॉफिटी, प्रॉफिटियर्स इंडियन कंपनीज थे, इंडियन वैक्सीन मेकर्स थे। दोस्तों ये जो विदेशी वैक्सीन के एडवोकेट थे फाइजर वालों के, क्या हुआ है वहां पे? Holiday heart syndrome, mRNA technology कभी ट्रायल नहीं किया, देखिए क्या हो रहा है। राइजिंग ट्यूबरक्यूलोसिस केस, तो कोई कह रहा है हॉलीडे हार्ट सिंड्रोम हो रहा है, कई लोग कह रहे हैं क्या ये वैक्सीन से हो रहा है। तो अचानक से mystery, Australian, Australians dying at levels not seen in eighty years, इस प्रकार का न्यूज आ रहा है। ये सब कैसे आ रहा है? लेकिन वैक्सीन तो फाइजर लगवाएंगे। दोस्तों यहां पे एक प्रयास किया गया भारत के कोविड के नंबर्स को किस प्रकार से पेंट किया जाए कि भारत नेगेटिव लाइट में दिखे, पूरा प्रयास किया गया। यहां पे दोस्तों जो नंबर्स है ना कोविड पैंडेमिक डेथ, इंडिया में आप देख लीजिए कितना डेथ हुआ है, यूएसए से तुलना कीजिए, पॉपुलेशन की तुलना कीजिए और फिर नंबर्स देखिए। यहां पे यूएस का एक मिलियन का आंकड़ा पार हुआ है, इंडिया का करीबन पौने छह लाख डेथ है, जो कि एक एक डेथ, अब डेथ में नंबर क्या करें, लेकिन एक एक डेथ जिस परिवार के लिए है वो परिवार के लिए समझिए कितना ज्यादा, उनके लिए तो सब कुछ उजड़ जाता है। लेकिन वो सेंसिटिविटी मैं समझ रहा हूं, लेकिन उसके बाद भी आप देखिए इस प्रकार से पेंट किया गया था कि इंडिया तो अपना नंबर छुपा रहा है, एक्चुअल नंबर इंडिया के लिए आप देखिए तो ये तो बहुत बड़ा नंबर है, मैं गिन भी नहीं पा रहा कितना है, हंड्रेड थाउजेंड, चार मिलियन, चार मिलियन का आंकड़ा ये पार करवा रहे, चालीस लाख से भी अधिक, पैंतालीस, फोर्टी सेवन लाख करीब ये डेथ बता रहे हैं भारत में कोविड से हुआ। यूएस में अगर आप देखें तो दस लाख करीब ये बताना चाह रहे हैं, इनका कम करो इसका ऊपर दिखाओ। इस प्रकार से पूरा नंबर का गेम चल रहा था, क्योंकि इंडिया अगर कोविड बेहतर मैनेज कर रहा है, इंडिया अगर कोविड में अपनी वैक्सीन बना रहा है, तो इंडिया को कैसे तुम नीचे दिखाओगे। तो यहां पे एक पूरा information warfare चल रहा था। इस प्रकार के नंबर्स जो कि फेक थे वो चलवाए जा रहे थे कि WHO excess mean Covid death है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप इंडिया के नंबर्स पे भरोसा नहीं कर सकते। यूएस और पाकिस्तान का नंबर बढ़िया है, वो लोग सही नंबर बताते हैं। और इसके साथ पूरा प्रयास किया गया, अगर आप देखें कि इंडिया की तुलना पाकिस्तान से करवाई जाए। COVID nineteen pandemic, Pakistan tops global normalcy index, is Pakistan really handling the pandemic better than India? Corona virus, youthful Pakistan appears to avoid worst of pandemic, Pakistan stunning flattening of COVID nineteen, India versus Pakistan, India's COVID nineteen cases inflating, लेकिन पाकिस्तान ने तो पैंडेमिक को ओवरकम कर लिया। तो इस प्रकार की बातें चलाई जा रही थी। बिल गेट्स ने लॉड किया पाकिस्तान के एफर्ट को जो उसने कोविड मैनेज किया है। दोस्तों यहां पे जो भी एपिडेमोलॉजी मैनेज कर रहा है, समझ रहा है, वो पॉपुलेशन स्ट्रक्चर देखता है, टोटल पॉपुलेशन देखता है, बहुत सारी चीजों को ध्यान में रखता है। लेकिन इस प्रकार की बातें सामने आई। इंडिया की तुलना पाकिस्तान अच्छा किया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इंडिया की तुलना पाकिस्तान से करो और यूएस को छुपवा दो, तो ये तो बताता है आपका क्या एजेंडा है। दोस्तों इनका एजेंडा अब तक खत्म नहीं हुआ है। अभी अगर आप देखें तो ये आयुर्वेद को टारगेट कर रहे हैं। कैसे आयुर्वेद इररैशनल है, hidden hand of education, Ayurveda irrational practice, home remedies by Ayurveda Parmeshwar Arora are they effective. तो आयुर्वेद को अब कहीं ना कहीं शिकार बनाया जा रहा है इसी वेस्टर्न लॉबी के द्वारा, क्योंकि वो समझ रहे हैं अगर लाइफस्टाइल क्योर किया जाए तो बहुत सारी बीमारी खत्म हो जाएंगी, तो वो अब सामने ना आ पाए, तो उसके लिए भी ये आगे चढ़ चढ़ के वार कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे वेस्टर्न सब्जुगेशन, ये सब ब्राउन सिपाही है ना, भूरा साहिब हैं गोरों के, ये इस प्रकार से झुक चुके हैं इन गोरों के सामने, अंग्रेजों के सामने, अमेरिकन के सामने, कि ये अपने साथ भारत को भी झुकाना चाहते हैं। ये देखिए सुचित्रा विजयन किस प्रकार का आर्टिकल लिख रही है, नाम याद रखिएगा, अभी फिर चर्चा होगी। इंडिया को तो बाइडन के मदद की जरूरत है कोविड नाइनटीन के सर्ज से बचने के लिए, है ना, कि कैसे हम वैक्सीन को पब्लिक गुड बनाएं, Indian vaccine US, US vaccine India पहुंचवा दे, देखिए लोग मर रहे हैं कितने, बाइडन साहब मदद कीजिए। ये पूरा का पूरा एक कहीं ना कहीं प्रोपेगेंडा था। दोस्तों ठाकुर मजबूत हो गया है, अब ठाकुर टुकड़े टुकड़े गैंग को फंड कर रहा है। सबसे पहले आप देखिए तो Thakur family foundation, New York based lawyer, wire तो मैंने आपको बताया ही था, न्यूज प्रिंट वगैरह में भी, न्यूज क्लिक वगैरह में भी इनका आर्टिकल जाता ही है। एक ओपनली टुकड़े टुकड़े गैंग, बाकी सब तो कोवर्ट सबवर्ट मुझे नहीं मालूम, कोर्ट बताएगी न्यूज क्लिक में क्या हो रहा है, चाइनीज फंडेड है ऐसा लग रहा है, सब जुडिस है मामला। लेकिन ये देखिए सुचित्रा विजयन चलाती हैं एक, देख सकते हैं यहाँ पे पॉलिस प्रोजेक्ट, बेसिकली क्या एक वेबसाइट है, आप जाके देखिएगा, इस प्रकार के आर्टिकल्स आपको मिलते हैं। पॉलिस प्रोजेक्ट को thakur family foundation से डायरेक्ट पैसा मिला है, देख सकते हैं यहाँ पे सिविल लिबर्टीज कैटेगरी में दस हजार डॉलर इसने डायरेक्ट दिया है। अब दोस्तों सिविल लिबर्टीज के मामले में ये क्या आर्टिकल लगवा रही हैं, फ्रंट पेज पे मुझे मिला है, मुझे कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ी, पॉलिस प्रोजेक्ट की वेबसाइट में गया, मुझे आर्टिकल्स मिल गए। Will you hate him as you hate me, Muslim hating in the bone of the nation, behind high walls, Naxalite narratives, echoes of destruction and eviction drive to retrieve Kashmir state land, geographical displacement and medical negligence, the plight of Kashmiris detained under the Public Safety Act. Book excerpt, Colonizing Kashmir, State Building under Indian Occupation.
अंडर इंडियन ऑक्यूपेशन। अब दोस्तों अगर कोई कश्मीर में इंडियन ऑक्यूपेशन बोले तो उसको टुकड़े टुकड़े गैंग नहीं बोले तो क्या बोले? इसको पैसे देने वाले को क्या बोले? किसको फंड कर रहा है? मुझे लगता नहीं है कि मुझे कुछ ज्यादा डिफेंसिव होने की यहां पे आवश्यकता है। आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूं। दोस्तों thakur family foundation डाइवर्सिफाई कर रहा है। अब अगर आप देखें तो पब्लिक हेल्थ में जो पैसा जा रहा था, ये आप देख सकते हैं पिंक कलर में देख रहे हैं, सिविल लिबर्टीज में जो पैसा जा रहा है वो ब्लू कलर में देख रहे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों सिविल लिबर्टीज में इसका पैसा बढ़ रहा है, पब्लिक हेल्थ में पैसा जो था वो थोड़ा बढ़ रहा है, वो भी बढ़ा है, लेकिन सिविल लिबर्टीज वाले सेक्शन में ये पैसा डाल रहा है। कहने को लिबर्टी है, आपको भी मालूम है वो किसको फंड कर रहा है, मैंने आपको एग्जांपल दे ही दिया पुलिस प्रोजेक्ट को सिविल लिबर्टीज के नाम पे। दोस्तों ये कहीं ना कहीं अदर अदर डोमेन्स में अब अपने हाथ पैर फैला रहा है, सिविल सोसाइटी ग्रुप्स को फंड कर रहा है। और इसके साथ आप देख सकते हैं स्वागता, ये देख सकते हैं दोस्तों, इसको 4126 डॉलर दिया गया था दो आर्टिकल लिखने के लिए, एक स्क्रॉल में लिखा है, एक अल जजीरा में लिखा है। देखिए स्क्रॉल में क्या लिखा है, लॉकडाउन आफ्टर लॉकडाउन कैसे नॉन कोविड हेल्थ केयर का एक्सेस है ना, how access to non covid health care has been choked off in Kashmir. Kashmir में कैसे नॉन कोविड हेल्थ केयर अब नहीं मिल रहा, जनरल केयर हॉस्पिटल्स है ना, वो सब अगर आप देखें तो भर चुके हैं, कोविड वार्ड खाली पड़े हैं। वैसे ही अल जजीरा में 2020 में कश्मीरी जर्नलिस्ट का हैरेसमेंट देखने मिला है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं जर्नलिस्ट को अटैक किया गया है, प्रेस फ्रीडम को कर्टेल किया गया है, जब से इंडिया ने कश्मीर को उसके स्पेशल स्टेटस से छीन लिया है, तब से इंडिया ऐसा हो गया है। ये लिखने वाले को भी टीएफएफ कमीशन करवा रहा है और ऐसा आर्टिकल लिखवा रहा है। लिखने वाला नहीं, यही आर्टिकल कमीशन है। ये दो आर्टिकल लिखने के चार हजार डॉलर कमाए हैं मैडम ने। तो दोस्तों अब आप समझ रहे हैं कि कितना ज्यादा खतरनाक है पूरी कहानी। dinesh thakur ये देखिए इस प्रकार का ट्वीट भी करता है, just stop for a minute and read this and reflect how would you feel if you lived in Kashmir today. Ashok Swain का स्टेटस था, अशोक स्वाइन लिखता है, डिलीट करता है, उस बीच में ये इसको ट्वीट कर देता है, बाद में डिलीट करके हटा देता है ताकि सब सेफ रहें। स्टेटस रहता है तो अपने आप हट जाता है। इस प्रकार से क्या था, Modi's virtual internet lockdown has kept 8 million Kashmiris in dark about corona virus. Pakistan गलत नहीं था जब उसने सार्क वीडियो कॉन्फ्रेंस कोविड 2019 पे जो हुई थी उसमें कश्मीर का मुद्दा उठाया था, उसको ये आदमी पोस्ट करता है। तो इसको अभी भी भारत में Main stream media, main stream media आप देख रहे हैं ना किस प्रकार से इसकी पकड़ है। ये सभी के सभी इसको हीरो बना के आपके सामने पेश करते हैं। ये मेन स्ट्रीम मीडिया है जो इसको पेश कर रही है। आप लोग भी पढ़ रहे हैं इसके द्वारा कमीशन आर्टिकल। कभी-कभी ठाकुर सामने आता है, खुद अपनी शक्ल दिखाता है और आपको लगता है ये तो आपके लिए सच में वॉरियर है जो आपके लिए आपको इन भारतीय दवाइयों से बचाने के लिए आया है, लेकिन एक्चुअल में ये क्या कर रहा है अब शायद आप बेहतर समझ पाएंगे। दोस्तों ये वीडियो काफी मेहनत से बनी है, बहुत बड़ा इंफॉर्मेशन का इसमें अंबार था जिसको हमने स्कैन किया है और उसके बाद हमने देखा कैसे thakur family foundation आज मकड़ जाल फैला चुका है। मीडिया भी उसके पॉकेट में है, साइंटिस्ट भी, एक्सपर्ट्स भी उसके पॉकेट में है, एक्टिविस्ट भी उसके पॉकेट में है। उसके जेब में आज वो एक्टिविस्ट जो आरटीआई फाइल करते हैं वो भी हैं, वकील भी हैं। तो ये बहुत मजबूत हो चुका है। इस मजबूत एंटिटी को चैलेंज करना आसान नहीं है, लेकिन ये तभी चैलेंज होगा जब इसको एक्सपोज किया जाएगा और इस एक्सपोज सीरीज में ये एक्सपोज हो चुका है। दोस्तों और भी एक्सपोज सीरीज आने वाली है, सिर्फ यहीं पर हम रुकने नहीं वाले। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने इस सीरीज को पसंद किया होगा। आप लोगों का एक काम है दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना है, इस प्लेलिस्ट को शेयर करना है, thakur family foundation की कहानी सब तक पहुंचानी है। और ये जिम्मेदारी मेरी तो यहां पर खत्म होती है, लेकिन आपकी अभी शुरू होती है। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। आप चाहें तो हमें आर्थिक रूप से सहायता कर सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। हमारा क्यूआर कोड है जिसको आप जी पे, फोन पे के माध्यम से स्कैन करके हमें मदद कर सकते हैं। इसके सिवा पेपैल, अगर आप विदेश में हैं तो पेपैल के माध्यम से भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट है, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन और बेल आइकन के दबाने से बड़ा हमारे लिए सस्टेनेबल और कोई सपोर्ट नहीं है। तो मेक श्योर आप वीडियो लाइक करें। एक वीडियो का लिंक आ रहा होगा, इसको भी जरूर देखिएगा।